हाय फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज की बहुत ही इंटरेस्टिंग video है, तो इसलिए मेरी वीडियो को ज़रूर लास्ट तक देखना, तभी आपको इसके बारे में पूरी नॉलेज हो पाएगी। तो मेरे यदि वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक ज़रूर करना और जो नए हैं मेरे दोस्त वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो let's go. ये हमारी फर्स्ट जो वेबसाइट है उसमें नील डॉट फन के नाम से हम सर्च करेंगे गूगल में, तो जो पेज ओपन होके आएगा उसमें जो फर्स्ट वाला है, जैसे जहाँ पे the deep sea लिखा हुआ है उसको हम ओपन करेंगे। इसमें काफ़ी दे रखा है लेकिन हम सभी को बारी बारी से ओपन करेंगे। तो बेसिक सी बात है, ये डीप सी है, मतलब हमारे समुद्र की गहराई के बारे में ही होगा कि कहाँ तक कौन कितनी गहराई तक अभी गया है, कहाँ कितनी गहराई तक कोई मिला है। तो हमारे रिसर्चर जो रिसर्च करते रहते हैं समुद्र के ऊपर, उनको पता चला है कि इतनी गहराई में ये हमने कभी जीव देखे हैं, ये यहाँ पे एग्जिस्ट करते हैं। तो हमारे वैज्ञानिक सबमरीन में जाते हैं बेसिकली। तो यहाँ पे देखिए कितनी गहराई में यहाँ पे क्या-क्या जीव रह रहे हैं, कितनी प्रकार की मछलियाँ आ रही हैं यहाँ पे, फिशेज आ रही हैं। देखो ये स्कूबा डाइविंग इतनी गहराई में 332 मीटर पे है, जो अहमद गब्बर के नाम से है, जिनका नाम है, वो यहाँ पे गए थे, स्कूबा डाइवर है जो। तो यहाँ तक आज तक स्कूबा डाइवर जा चुके हैं, लेकिन उससे नीचे स्कूबा डाइविंग नहीं हो पाती और सबमरीन से जाना पड़ता है। तो मैं इसको जल्दी जल्दी से स्क्रॉल डाउन कर देता हूँ क्योंकि काफ़ी लंबी वीडियो हो जाएगी यदि एक एक चीज़ के बारे में बताता चलूँ तो मैं आपको। तो आप आराम से देखना, लेकिन मैं इसको थोड़ा स्क्रॉल डाउन करके नीचे तक ले आता हूँ। तो ये देखिए नीचे तक चल दिए हम। यहाँ पे कितनी गहराई आ गई, लगभग सात किलोमीटर हम नीचे समुद्र की गहराई में जा चुके हैं। तो यहाँ पे जैसे यहाँ पे है, अभी आपको पता चलेगा कि you have scroll the height of Mount Everest. हम जितना माउंट एवरेस्ट ऊपर है उतना ही हम समुद्र में नीचे जा चुके हैं, उतनी गहराई तक ये हम जा चुके हैं यहाँ पे। और उससे नीचे सबमरीन दिखाई दे रही है। इस सबमरीन में हमारे जो पता लगाने वाले थे कि इतनी नीचे, इतनी गहरी जगह में क्या है क्या नहीं है, समुद्र की इतनी गहराई में, वो इसमें बैठ के जाते हैं। तो यहाँ पे बेसिकली ये मारियाना ट्रेंच है जो हमारा लगभग 11 किलोमीटर गहरा है। वहाँ पे जो हमारे वैज्ञानिक गए थे उसी के बारे में ये बता रहे हैं आपको।
तो आप देखिए दोस्तों, आपको बहुत नॉलेज मिलेगी इससे, बहुत इंटरेस्टिंग जानकारी दे रख दे रखी है यहाँ पे कि कितनी गहराई तक हम गए हैं, कितनी गहराई है यहाँ पे समुद्र की। जो प्रशांत महासागर है अपना पैसिफिक ओशियन, उसमें पड़ता है मारियाना ट्रेंच, और उसी के बारे में है ये। तो ये हमारी लास्ट गहराई आ गई, लगभग 11 किलोमीटर के आसपास ये हमारा यहाँ पे समुद्र गहरा है। तो ऐसी ही अलग है एक और आर्टिकल है, उसके बारे में भी हम जान लेते हैं। तो उसके बारे में जानते हैं तो लेट्स गो, उसी के ऊपर चलते हैं अब दोस्तों। अब इसको यहाँ से बैक कर दीजिए। बैक करने के बाद आपके सामने द साइज ऑफ स्पेस के नाम से दूसरा आर्टिकल है, तो इसको ओपन कर दीजिए। द साइज ऑफ स्पेस, यहाँ पे आपको स्पेस के बारे में पता चलेगा। बेसिकली मेरा तो बहुत इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट रहा है ये। यहाँ पे एस्ट्रोनॉट है, मतलब ये बताता है कि यहाँ पे जो ब्रह्मांड है अपना, इसमें कौन किस जगह पे एग्जिस्ट करता है। सबसे छोटी चीज़ होती है एस्ट्रोनॉट, उससे फिर स्पेस शटल हो, हो गया है, सैटर्न, ये हमारे एस्ट्रॉइड वगैरह आ गए, जो अभी अभी हमारी पृथ्वी एस्ट्रॉइड के से बिल्कुल बाल बाल बची है, कुछ दूरी से होके वो गुजर गया तो हमें कोई नुकसान नहीं हुआ उससे। तो ये देखिए, जो सबसे छोटा छोटा फिर बड़ा, ये ऐसे सभी कुछ आपको इतना इंटरेस्टिंग पता चलेगा। ये जल्दी जल्दी कर रहा हूँ क्योंकि ज़्यादा लंबी वीडियो हो जाएगी दोस्तों, इस वजह से आप बिल्कुल धीरे धीरे इसको देखना, आपको पता चलेगा। बहुत इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है ये, जिसने भी इसको बनाया बहुत मेहनत की है उसने इस पर। तो आप देखना, हम ब्लैक होल सभी कुछ के बारे में बता रखा है, जो हमारे ब्रह्मांड में है, एग्जिस्ट करता है, उसके बारे में सब कुछ बता रखा है इसने, बहुत ही अच्छे तरीके से बताया है जिसने भी इसको बनाया है। अभी देखिए, ये जो हमारे वैज्ञानिक है वो बताते हैं कि हमारा ब्रह्मांड कैसा है। जैसे ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स हमारा ऐसा है, गोल गोल ही बताते हैं कि ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स हमारा ऐसा है। तो नेक्स्ट के बारे में हम आते हैं, तो उस पे है ये आपके लाइफ स्टेट्स, कि आपकी जो लाइफ है उसके बारे में बता रहा है कि आपकी, आप इसमें अपना डेट ऑफ बर्थ भरिए तो फिर आपके बारे में बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट्स बताए गए, आपका इंटरेस्टिंग जानकारी जो आपको पता भी नहीं होगी, आप उनके बारे में कभी सोच भी नहीं सकते। जैसे आपने भर दिया तो अब ये बताएगा कि आपका हार्ट कितनी बार पंप किया है, कितना लीटर ब्लड पंप किया है इसने अभी तक।
ये बहुत ही देखो जैसे ब्लड सेल्स आरबीसी आरबीसी बोलते हैं, कितनी आरबीसी प्रोड्यूस की है आपकी बॉडी ने अभी तक, ये आपके बारे में सभी जानकारी रखता है। मेरी आपसे अनुरोध है कि आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई करके देखना कि हम कितना सन के सन के ट्रैवल कर चुके हैं। ये सभी कुछ बता रखा है दोस्तों इसमें, आप एक बार प्लीज़ इसको ट्राई ज़रूर करना। फिर उसके बाद जैसे पेपर पे आ जाते हैं, पेपर के बारे में बता रखा है कि हमारा ये पेपर है इतना मिनी मिलीमीटर का है, तो हम इसको एक फोल्ड करते हैं तो इतना हो जाता है। हमारे जो बाल होते हैं उनकी साइज़ होती है उसके जितना, फिर ये हमारे जो रेत होता है उसके कण होते हैं उसके जितना हो जाता है। दोस्तों ये सभी इसमें आप फोल्ड करते जाओगे आपको पता चलता जाएगा कि दो फोल्ड में, चार फोल्ड में, आठ फोल्ड में ऐसे आपस में मल्टीप्लाई होके होके कित, कितना ज़्यादा वो हो जाता है कि हम उसकी जो चौड़ाई हो जाती है वो कितनी हो जाती है उसकी, ये बता रखा है इसमें सब कुछ उसके बारे में। बहुत इंटरेस्टिंग है दोस्तों ये भी, ऐसी ऐसी वेबसाइट से होनी चाहिए। तो फिर एक जैसे प्रिंटिंग मनी, इसके बारे में बता रखा है कि अमेरिका के जो मज़दूर हैं उसको मिनिमम सात पॉइंट पच्चीस डॉलर पर हावर के मिलते हैं, टीचर को मिलते हैं इतने डॉलर, सॉफ्टवेयर इंजीनियर को इतने, फिजिशियन को इतने। जैसे नासा स्पेंडिंग करता है two point five million dollar per hour, Facebook का रेवेन्यू हो गया आठ मिलियन डॉलर पर आवर। ऐसे आप दोस्तों इसमें बहुत अच्छी जानकारी दे रखी है, आप एक बार इसको ज़रूर देखना। तो ऐसे नीचे चलते जाओगे आपको पता चलता जाएगा कि क्या क्या है, क्या किस पे कितना खर्चा हो रहा है, ये आपको सभी पता चल जाएगा इसमें। तो चलो अब हम इससे बैक आ जाते हैं। तो ये आप इसमें और भी कुछ देख सकते हैं, लेकिन हम दूसरी websites के बारे में बता रहे हैं जिसका नाम है जूम इन्फिनिटी। चलो आप यहाँ पे Z double O M I N F I N I T Y करके उसको सर्च कीजिए। जैसे ही सर्च हो गया, यहाँ पे जो फर्स्ट ही ऑप्शन है इसको आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इसके नाम से पता चल रहा है कि जूम इन्फिनिटी की मतलब जूमिंग स्टार्ट हो जाएगी। इसको ओपन होते हुए आपके सामने जो पिक्चर है इसमें ऑटोमेटिकली जूमिंग स्टार्ट हो गई है। पिक्चर के अंदर पिक्चर आ रही है, पिक्चर के अंदर पिक्चर आती जाएगी, जूमिंग होती जाएगी। दोस्तों कितना इंटरेस्टिंग video है ये, आप ज़रूर बताना कि आपको कितना अच्छा लगा, क्या अच्छा लगा, क्या अच्छा नहीं लगा, इसमें कमेंट ज़रूर करना। और आप देखते जाओ, पिक्चर आ रही है आपके सामने और पिक्चर में से फिर जूम होके अलग पिक्चर आ रही है।
तो जिसने भी इसको बनाया उसने बहुत मेहनत की होगी, इसके ऊपर काफ़ी अच्छा वर्क कर रखा है उसने। आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं पिक्चर को भी, और दूसरी जूमिंग पिक्चर देखना चाहें तो आप उसमें देख सकते हैं। यहाँ पे तीन चार तरह की पिक्चर्स हैं। तो ये भी एक जूमिंग पिक्चर है। यहाँ पे आप जूम करते जाओगे तो पिक्चर में से पिक्चर निकलती जाएगी। तो दोस्तों एक बार ज़रूर ट्राई करना, इंटरेस्टिंग लगेगा आपको ये। यहाँ से फिर देखना, आप देखते जाइए देखते जाइए, पिक्चर देखिए, पिक्चर में से फिर पिक्चर निकल जाएगी अपने आप। फ़ोटो में से फ़ोटो, फ़ोटो में से फ़ोटो, ये अलग आ गई। एक जैसे ये वॉलपेपर आ गया, वॉलपेपर में आप देखिए कितनी वैरायटी है, और ये भी अब जूमिंग हो रही है, ये भी इन्फिनिटी जूम है। तो फिर इसको बैक करके जैसे यहाँ पे जूम क्विल्ट टू लिखा हुआ है, इसके ओपन करेंगे तो हम, तो इसमें भी एक जूमिंग इमेज है, तो ये जूम हो रही। दोस्तों ये मेरा वीडियो आपको कैसा लगा इसको ज़रूर बताना, मेरे को कमेंट ज़रूर करना, और यदि अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करना। यदि आप लाइक करोगे तो मेरे को इंक्रेज मिलेगा और मैं आगे और भी अच्छी अच्छी आपके लिए वीडियो लेके आऊँगा। तो दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें।